अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है मज़े में होंगे और अपना बहुत अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। मैं हूं इरम और आप देख रहे हैं foodzluv. तो व्यूअर्स, आज फिर से हम आपके लिए एक और अमेजिंग सी रेसिपी लेकर हाजिर हुए हैं। आप देख सकते हैं कितनी अट्रैक्टिव लग रही है।
कम टाइम में सिर्फ चंद चीज़ों से आप इसको झटपट बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ये एकदम फ्री है। हम इसी तरह के मज़ेदार रेसिपीज़ अपने चैनल पर लाते रहते हैं। बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा, ये बहुत ज़रूरी है। इसी से हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ आपको सबसे पहले और एकदम फ्री में देखने के लिए मिलेंगी। तो चलिए टाइम को वेस्ट किए बिना फटाफट से instant malai rolls बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पैन में एक लीटर दूध ले लिया है, जिसमें से आधा कप दूध हमने निकाल कर अभी साइड में रखा हुआ है, उसको हम बाद में यूज़ करेंगे। और आधा कप चीनी हमने इसमें ऐड कर दी है। अब हम इसमें एक चौथाई कप से थोड़ा ज़्यादा मिल्क पाउडर इसके अंदर ऐड कर देते हैं। आधा चम्मच के करीब हमने इसमें ये इलायची पाउडर डाला है। इलायची पाउडर इसमें ऑप्शनल है, आपको इसकी खुशबू पसंद हो तो आप डालें, अदरवाइज़ स्किप कर सकते हैं। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसमें एक बॉयल आने देंगे। अगर कप के हिसाब से देखें तो ये तकरीबन साढ़े तीन कप दूध है। अब इसमें अच्छी तरह से बॉयल आ गया है। एक पिंच ज़ाफ़रान को हमने दो चम्मच दूध में भिगो कर रखा था, वो भी हम इसमें ऐड कर देते हैं, लेकिन ये पूरी तरह से ऑप्शनल है। अगर आप चाहें तो इसको डालें या फिर स्किप कर दें। ज़ाफ़रान से इसमें एक अच्छी सी खुशबू आ जाती है और इसका कलर भी इन्हेंस होता है। अब हम इसको कंटिन्यूसली चलाते हुए पकाएंगे। ये देखिए, इसकी क्वांटिटी पकते पकते अब हाफ़ रह गई है, तकरीबन आधी हो गई है। तो अब हम गैस को बंद कर देते हैं और इसको रखते हैं साइड में। अब हम इसके लिए झटपट से एक मावा यानी खोवा तैयार कर लेते हैं। इसके लिए हमने पैन में एक चम्मच बटर डाल दिया है। अब हम इसमें आधा कप दूध और आधा कप मिल्क पाउडर भी डालेंगे। तो ये हमने डाल दिया आधा कप दूध। तो ये जो आधा कप दूध है, ये वही जो हमने आपको बताया था कि एक लीटर दूध में से हमने आधा कप दूध अलग निकाल के रखा है और आधा कप हमने इसमें मिल्क पाउडर डाल दिया है। अब सभी चीज़ों को चलाते हुए पकाना है और देखते ही देखते हमारा इंस्टेंट मावा झटपट बनकर तैयार हो जाएगा। ये देखिए, अब जो मिक्सचर है उसने पैन को छोड़ना शुरू कर दिया है, यानी हमारा मावा तैयार है। अभी इसको साइड में रखते हैं और बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। अब यहाँ हमने ब्रेड के स्लाइसेस ले लिए हैं, जिनके किनारे हम चारों तरफ से हटा देंगे और ये जो किनारे निकले हैं इनको हम वेस्ट नहीं करेंगे, इनको सुखाकर ग्राइंड करके हम इनके ब्रेड क्रम्स बना लेंगे। काफ़ी सारे स्नैक्स में ये ब्रेड क्रम्स काम आते हैं। अब एक रोलिंग पिन यानी बेलन की मदद से हम स्लाइस को इस तरह से फ्लैट कर लेंगे। अब हमने जो मावा बनाकर तैयार किया था उसको इसके एक साइड में लगाएंगे और हाथों से फैलाते हुए इसको इवनली स्प्रेड करेंगे ताकि कहीं मोटा और कहीं पतला ना रहे। ये देखिए इस तरह से। अब हम इसको इस तरह से टाइटली रोल करेंगे।
ये देखिए, इस तरह से हमने इसके सभी रोल्स बना लेने हैं। मैं आपको एक और बनाकर दिखाती हूँ। ये हमने ब्रेड को फ्लैट किया और इसके ऊपर ये मावा लगा दिया। सिर्फ एक किनारे पर हमें लगाना है। लेफ़्ट टू राइट इसको पूरा कवर कर देंगे और इसे इस तरह से रोल कर लेंगे। ये देखिए, एक और रोल बनकर तैयार हो गया। हम सभी रोल्स इस तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। तो जितनी हमने एक लीटर की रबड़ी बनाई है उसके लिए हम जो है सात आठ ब्रेड के स्लाइस लेकर उनके रोल्स बना सकते हैं और ये सभी को आराम से कवर कर लेगा। यहाँ मेरी प्लेट में सिर्फ पाँच रोल्स आए हैं तो वो मैं आपको दिखा रही हूँ, बाकी मैंने दूसरी प्लेट में रखे हैं। रबड़ी से इसे पूरी तरह से कवर कर देंगे। तो व्यूअर्स, देखा आपने कि कितनी कम चीज़ों से और कितनी आसानी से ये malai rolls बनकर तैयार हो गए हैं। और इसके लिए मावा भी हमें बाज़ार से लाने की ज़रूरत नहीं है, हम घर में ही आसानी से इसके लिए मावा तैयार कर सकते हैं। और कमेंट बॉक्स में मुझे लिखकर ज़रूर बताइएगा कि कैसी लगी आपको ये रेसिपी। पसंद आई हो तो लाइक का बटन क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इसमें आपका कुछ खर्च नहीं होता, लेकिन ये चैनल की प्रोग्रेस के लिए बहुत ज़रूरी है। तो अगर आप चैनल को पसंद करते हैं तो आप इसकी प्रोग्रेस के लिए हमारी इतनी मदद तो ज़रूर कीजिए कि वीडियो को देखने के बाद लाइक कर दिया करिए और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ वीडियो को शेयर भी कर दिया करें। क्रश किए हुए पिस्तों से हमने इनको गार्निश कर लिया है। आप चाहें तो इनको बादाम से भी गार्निश कर सकते हैं। और ये हमारे instant malai rolls बनकर तैयार हैं। तो अब दीजिए मुझे इजाज़त, इंशाअल्लाह फिर मिलेंगे एक और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक अपना अच्छी तरह से ख्याल रखें और दुआओं में हमें याद रखें। अल्लाह हाफिज़।